इसानों के आंदानी डबल करूंगा ये उन्होंने कहा था वही गैरेंटी और MSP मैं बढ़ाओंगा और MSP को मैं लीगल स्टेटस देऊंगा ये कहा था ये ही उसकी गैरेंटी और अपने कारेकाल में उन्होंने ऐसा कोई बड़ा काम नहीं किया जो सारे देश के जनता को युवाओं को किसानों को उससे लाब हो अब युवाओं तो नोकरी के लिए थड़प रहे हैं रास्ते पे आए हैं और इंफलेशन इतना बड़ा है सभी दाम खाने पीने के और सभी चीज़े आकाश को पहुँचे हैं उसकी उनको फिकर नहीं है इंफलेशन की अनेम्प्लामेंट की और जो उन्होंने पहले पिक्चर बताया वो क्या बोलते ट्रेलर बोलते थे वो तो वो ट्रेलर में ना डिजल की कमी दिखा रही ना पेट्रोल का दिख रहा है ना और किसी गैस का कुछ भी नहीं है क्या है और इसने आके इतना बढ़ा दिया कि किसी सरकार ने छोटे से टेनिवर में सेक्डो रुपे नहीं बढ़ाया और ये आदमी जो दस साल में गरीबों के लिए कुछ नहीं कर सका ये सब उदान आपके पास तो उसी की फिर मैनिफेस्टो देखना ये और उसको विस्वास करना ये ठीक नहीं है और इस से ये साबित होता है कि लोकों के लिए उनों कुछ देने के लिए उनके पास नहीं है सिर्फ बाकी के बाद पीछे के बादे कुछ बोल कर और कोई मैनिफेस्टो में ये कहता है कि मैं इतने किलोमेटर रोड बनाया इतने किलोमेटर मैं ने ये किया और अरे जो असल चीज है लोकों के पेट भरने के लिए आपने क्या किया अरे तुम ने आप कहा देते हैं हमने तो फूट सेक्यूरिटी एक्ट लाए हम तो कानून लाके लोकों को वो लीगलाइज कर दिये तुम पांच केजी अगर हमारा राशन में बड़ोद की तो कोई बड़ा उपकार नहीं है कि ये 35 केजी पहले हम देते थे उसको आठ हुआ हर स्टेट में आपको मानूम है कोई स्टेट में फ्री देता है कोई स्टेट में एक उर्पए दिया पहले शुरू में अब वो पांच गेजी फ्री दे रहा है उत्तर भारत में बुलेट ट्रेन चलेगी दक्षिन भारत में पूरी भारत में बुलेट ट्रेन चलेगी वो खन्या कुमारी से कश्मीर तक कब लाएगा और वेस्ट बंगाल से लेकर अपने गुजरात तक कब लेके जाएगा यह सब छूटे वाइदे हैं और हमेशा ऐसी चीज़े जूट बोलते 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 उन्होंने दो एलेक्शन जीता यह तीसरे एलेक्शन में नहीं क्योंकि लोग एक बार विश्वास रखते हैं देखिए ऐसे चीज़ इस वक्त बोलने के बज़ा है वो अपने मैनिफेस्टों में लोकों के लिए उनके युवाओं के लिए और गरीब लोकों के लिए क्या करने वाले हैं यह पहले बता देओ बाकी के बाद हम उसको रियाक्शन देंगे रेवडियो की बहुत बात करते हैं पीम मोदी उन्होंने कहाए कि मुफ्त बिजली हम पदान मंतरी सूरे गर्योजना के त्रू हर घर को देंगे देखो पहले तो लोगों को रेवडी बोले अप पहले तो लोगों को अगर राश साइज करते हैं और वोई वोटों के लिए आप लोग करते हैं तो ये समझें कि हमारी बहुत सी जो ग्यारेंटीज हैं उससे घबरा कर उन्होंने ये सारी चीज़े कही है जो ये उनका लोकों को मिलना नामूम के लिए उदान के तोर पर कहता हूं कि फर्स्ट ग्यारेंटी हम ने जो हिमाचल में दी वो निभाई दूसरी ग्यारेंटी हम करनाटक में दी वो निभाई तीसरी के ग्यारेंटी का जो ये खोला वो तेलंगाना में दिया वो कर दिया हम तो वाईदे पूरे करते हैं अरे बाबा तुमने जो वाईदे किये थे वही अगर आप जो लोग लूटे वो उनके जोली में हैं उनके क्या बोलते हैं आप उनके लैप पे बैटे हैं और वो शाह के वासिंग मसीन में जाके क्लीन होकर भार आएं और अब तक उन्होंने जो 25 लोग लोगों को ED का, CBI का, IT का जो केस डाल कर उनको डरा के दमका के लिया है फिर वो तो भरस्टी थे ना बही अगर भरस्टाचारियों को आप नहीं छोड़ने वाले हैं तो उनको पकड़ लेके अपने पार्टी में क्यों लिये अपने गोद प यह सबको मालूम होता, खुद यह लोग भरस्ट हैं, इसलिए यह चीज़े करते हैं